हरे कृष्णा। जगन्नाथ रथ यात्रा की तैयारियां रथ यात्रा से बहुत पहले प्रारंभ हो जाया करती हैं। रथ यात्रा से लगभग 18 दिन पहले भगवान जगन्नाथ, उनके भाई बलभद्र और उनकी बहन देवी सुभद्रा को शीतल जल से स्नान कराया जाता है, जिसे स्नान यात्रा के नाम से जानते हैं। और ये होता है भगवान जगन्नाथ का जन्मदिन, जो ज्येष्ठ मास की पूर्णिमा को होता है। किंतु खुले स्थान पर ऊंची वेदी में स्नान करने और ठंडी हवा लगने पर जगन्नाथ जी को बुखार आ जाता है और इसलिए 15 दिन तक वो भक्तों को दर्शन नहीं देते। भक्त इस विरह में भगवान के दर्शनों के लिए और अधिक व्याकुल हो जाते हैं और इन 15 दिनों का समय भक्तों के लिए बड़ा दर्ददायक होता है, क्योंकि वे इस समय में भगवान जगन्नाथ के दर्शन नहीं कर पाते। भगवान के भक्तों का ये स्वभाव होता है, क्योंकि वे भगवान से आसक्त होते हैं, उनसे प्रेम करते हैं। इसलिए जब उन्हें भगवान का दर्शन नहीं मिलता तो वे दुखी होते हैं। इस समय को अनावसर कहते हैं। इस समय में जगन्नाथ जी को ठीक करने के लिए तरह-तरह के फल और काढ़े उन्हें पिलाए जाते हैं। 15 दिनों के बाद जब भगवान ठीक हो जाते हैं तो उनकी रथ यात्रा होती है और इस विश्व प्रसिद्ध रथ यात्रा से एक दिन पहले होता है नेत्रों का उत्सव नेत्रोत्सव, जब भक्त भगवान जगन्नाथ के सुंदर दर्शन करते हैं। लेकिन केवल दर्शन करना महत्वपूर्ण नहीं है, महत्व है सही भाव से दर्शन करना। दर्शन करने से पहले हमारी क्या भावना होती है, दर्शन करते समय हमारी भावना कैसी होती है और दर्शन करने के बाद हमारी क्या भावना है, ये विचारणीय है। एक महान आचार्य कहते हैं कि भगवान की भक्ति प्राप्त करने के लिए एक मूल्य है, वो है लौल्यम लालच, उत्कंठा होनी चाहिए। ये एकमात्र कीमत है जिससे हम भगवान को खरीद सकते हैं, अर्थात कि मुझे भगवान की सेवा और तीव्रता से करनी है और भगवान स्वयं को ऐसे भक्त के हवाले कर देते हैं। ये भगवान के गुण हैं। भगवान के सौंदर्य को देखकर, उनके रूप को देखकर इस संसार के सौंदर्य का आकर्षण खत्म हो जाता है। संसार का भोग करने के लिए जितनी भी हमारी कामनाएं हैं, तृष्णाएं हैं, भगवान के सामने आते ही खत्म हो जाती हैं। भक्ति रसामृत सिंधु में श्री रूप गोस्वामी इसी बात की पुष्टि करते हैं कि जो भी भगवान श्री कृष्ण के मंदिर में आकर भगवान के सुंदर मुखारविंद का दर्शन करता है, विशेषकर आरती के समय में, तो शास्त्रों में कहा गया है कि कम से कम उसे ब्रह्मांड के ऊपरी लोकों में स्थान मिलेगा। तो फिर उस व्यक्ति के भाग्य की क्या कल्पना करें जो अति श्रद्धा से, बड़े हृदय से भक्तिपूर्वक भगवान का दर्शन करता है। जी हाँ, उसकी गति तो बहुत ऊंची होगी।
इसलिए मंदिर में कम से कम एक बार दर्शन करना अत्यंत अनिवार्य है, महत्वपूर्ण है हमारे खुद के भले के लिए, हाजिरी लगाने के लिए कि मैं भी आया हूँ। और भगवान के सुंदर दिव्य दर्शनों के लिए ऐसा ही एक शुभ अवसर है नेत्रोत्सव, जब पूर्ण श्रद्धा और समर्पण के साथ भगवान के सुंदर रूप को निहारें और अपने नेत्रों और जीवन को सफल करें। धन्यवाद। हरे कृष्णा।
ऐसे ही और भक्तिमय कार्यक्रमों के लिए देखिए Hare Krishna Television और इसे प्राप्त करने के लिए आप अपने केबल अथवा डीटीएच ऑपरेटर से संपर्क करें तथा और अधिक जानकारी के लिए आज ही डायल करें seven triple six eight three nine eight three nine.